Hello friends, welcome to my YouTube channel The Journey of Mathematics with Science. Guys देखिए, आज हम करेंगे Invertible Matrix. लास्ट क्लास में हमने किया था कि Elementary Operations या Elementary transformation क्या होते हैं। अब उनका यूज़ क्या है? उनका यूज़ ये है कि हम ऐसे उसको यूज़ करके हम किसी भी Matrix का इन्वर्स फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो जिस Matrix का हम इन्वर्स फाइंड करते हैं उस Matrix को बोलते हैं Invertible Matrix. ये देखिए, अब कंडीशन ये है कि किस चीज़ का, किस Matrix का इन्वर्स फाइंड हो सकता है या किसका नहीं। आप इसकी एक बार डेफिनेशन रीड कीजिए। वो क्या कहती है, any n row square matrix A is said to be invertible if there exist an n row matrix B such that AB is equals to BA is equals to IN. इसका क्या मीनिंग है कि सबसे पहले क्या है, हमारे पास एक स्क्वायर Matrix होनी चाहिए। कैसी, एन रो, मतलब कोई भी स्क्वायर Matrix हो। अगर देखिए ये मैंने स्क्वायर Matrix ली है टू क्रॉस टू की, इसमें क्या कहा है उसने, एन रोज, मतलब मेरी रोज कितनी है, टू है यहाँ पे, ठीक है। रोज भी टू है, कॉलम भी टू है। क्लियर स्टूडेंट्स, रोज और कॉलम दोनों टू हैं। अब क्या है कि ये तो मेरी कोई Matrix है, ये क्या कहते हैं कि ये Matrix को हम इन्वर्टिबल तभी कहेंगे if there exist any n row matrix. अब अगर यहाँ पे कोई और Matrix बी एग्जिस्ट करे, वो कैसी एग्जिस्ट करनी चाहिए, वो भी एन रोड ही हो, मतलब उसमें भी उतनी ही रोज और कॉलम्स हो। ऑब्वियसली इस Matrix को भी क्या स्क्वायर होना पड़ेगा, ठीक है, एम क्रॉस एन, मतलब इसका ऑर्डर भी हम कितना लेंगे, टू क्रॉस टू, ठीक है। कि अगर जितनी रोज की हमने पहली Matrix ली उतनी ही रोज की हमारी दूसरी Matrix एग्जिस्ट करे और उन दोनों का अगर मैं साथ में मल्टीप्लाई करूं, जैसे कि देखिए मैं अगर ए को बी के साथ मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास क्या आना चाहिए, आइडेंटिटी आनी चाहिए उतनी। अगर मैंने यहाँ पे टू क्रॉस टू Matrix लिया तो मेरे पे यहाँ ये कौन सी आएगी आइडेंटिटी, आई टू। और अगर ऐसे ही मैं बी ए को मल्टीप्लाई करूँ तो भी मेरे पास क्या आनी चाहिए, आई टू, ठीक है। अगर ये चीज़ पॉसिबल हो जाए तो यहाँ पे हम ए को क्या कहेंगे कि वो कौन सी Matrix है, Invertible Matrix, ठीक है। ए को हम बोलेंगे Invertible Matrix और जो बी है, ये जो हमने जो Matrix एग्जिस्ट करेगी, इस बी को हम बोलेंगे इन्वर्स ऑफ ए, ठीक है जी। इन्वर्स कह लीजिए या फिर रेसिप्रोकल कह लीजिए। और इन्वर्स ऑफ ए को हम डिनोट किससे करते हैं, ए के ऊपर माइनस वन लिखे, ए इन्वर्स, ठीक है। तो यहाँ पे बी Matrix किसके इक्वल है, A inverse, that means A inverse क्या है हमारा Matrix बी।
ये चीज़ आपको मैं एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ तब ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, सपोज मैंने एग्जाम्पल ली, मैंने कोई भी Matrix ले ली, suppose A is two minus three minus one and two, clear. और मैंने कोई बी Matrix ले ली, वो क्या है, जैसे कि two three one two, clear. अब मैं क्या करूँगी, ए बी मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँगी। मल्टीप्लाई करते समय क्या होता है, रोज़ को हम कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, इसकी फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम, और आपस में क्या करना होता है, ऐड। तो टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे देखिए minus three into one four minus three आ जाएगा। यहाँ पे अब फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम के साथ, टू थ्री ज़ा सिक्स माइनस थ्री टू ज़ा आगे माइनस सिक्स। देखिए, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैंने मल्टीप्लिकेशन के ऊपर भी अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, जिसमें मैंने एक हिडन ट्रिक बताई थी कि हम मल्टीप्लिकेशन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अगर तो आपने देखी हुई है तो फिर तो आपको याद होनी चाहिए, जिससे हम ये इजीली कर सकते हैं। नहीं भी तो आप दोबारा जाकर देख सकते हो, और उसका लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन पे आइए, ये क्या हमारी सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन इंटू टू, क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस टू, फिर आगे क्या आएगा टू इंटू वन ज़ा plus two, next is minus three, और आगे क्या आ जाएगा हमारे पास टू प्लस टू टू ज़ा फोर, मतलब प्लस फोर। तो हमारे पास ए बी की वैल्यू क्या आ गई, देखिए four minus three is one, six minus six zero, ये भी ज़ीरो, ये minus three plus four is one. तो ये क्या बन गई हमारी आइडेंटिटी Matrix बन गई ना। वो क्या होती है कि डायगोनल एलिमेंट्स वन हो और बाकी के एलिमेंट्स ज़ीरो। तो ये क्या हमारी आई टू। अब सिमिलरली अगर मैं बी ए फाइंड करूँ, ठीक है, मतलब इसको इधर लिख ले, जैसे मैं यहाँ पे लिख देती हूँ टू थ्री वन टू, ठीक है, ये बी Matrix है, ए क्या है हमारे पास two minus three minus one two. अब इसे सॉल्व कीजिए, अब वो तो आप अच्छे से कर सकते हो। मल्टीप्लाई करना है सिंपल रो को कॉलम के साथ, टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री क्या आएगा वन, आगे टू माइनस थ्री ज़ा minus six plus six zero, two one ज़ा टू माइनस टू ज़ीरो, फिर आगे क्या माइनस थ्री प्लस फोर, वो क्या आ जाएगा हमारे पास वन। अब ये देखिए ये भी क्या बन गई हमारी आइडेंटिटी बन गई आई टू, that means हमारा ए बी इक्वल्स टू आ गया बी ए के, और ये दोनों किसके इक्वल हैं, ये दोनों आपस में इक्वल, फिर आगे किसके इक्वल हैं आई टू के, मतलब आइडेंटिटी के इक्वल हैं। ये देखिए आइडेंटिटी, ठीक है। अगर मेरी ए बी को मैं आइडेंटिटी लिख सकती हूँ तो यहाँ पे क्या है ए इज इक्वल्स टू, अगर ये इधर जाके हम देखिए तो ये नीचे आ जाएगी, नीचे को हम कैसे ऐसे माइनस वन लिख लेते होते हैं, ठीक है।
क्लियर स्टूडेंट्स? तो मेरे पास ए Matrix क्या आ गई, बी इनवर्स। ओके, अब सिमिलरली अगर मैं ये चीज़ लेके चलूँ, बी ए क्या है हमारे पास, आई, और बी क्या होगी हमारी, आई इंटू ए इनवर्स। अब अगर किसी भी Matrix को मैं आई के साथ मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे को सेम Matrix मिलती है, दैट मीन्स ए इनवर्स। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया कि एक तो हमारी ए Matrix बी इनवर्स के इक्वल है और जो बी Matrix है वो ए इनवर्स के इक्वल है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप कि ए किसके इक्वल आया हमारा, बी इनवर्स के, और बी किसके इक्वल आया, ए इनवर्स के, और ए बी Matrix दोनों मल्टीप्लाई करके क्या देती है हमें, आइडेंटिटी। अगर ये चीज़ किसी भी Matrix में होल्ड कर जाए तो वो Matrix हमारी इन्वर्टिबल होती हैं, मतलब उनका इन्वर्स एग्जिस्ट कर रहा है, कर रहा है ना। इसका इन्वर्स क्या है, बी, इसका इन्वर्स क्या है, बी का, ए, मतलब दोनों एक दूसरे का इन्वर्स होते हैं। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि A is inverse of B, या फिर आप लिख सकते हो कि B is inverse of A, मतलब वो एक दूसरे का इन्वर्स होंगे। क्लियर है स्टूडेंट्स? ठीक है, A is inverse of B और B is inverse of A. Clear? अब पहले आपको ये पता चल गया कि कोई भी Matrix इन्वर्टिबल कब होती है अगर ये कंडीशन होल्ड हो। सेकेंडली ये देखिए, ये सबसे एक छोटी सी बात है बट बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये एक की पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है। क्या कहते हैं कि by doing one or more elementary operations if we obtain all zeros, कि मैं कोई भी क्वेश्चन कर रही हूँ ऑपरेशंस का, ठीक है, जैसे जिसमें मैंने इनवर्स फाइंड करना है, एलिमेंट्री ऑपरेशन लगाए, मैंने लगाया फर्स्ट ऑपरेशन लगाया, सेकंड लगाया, आफ्टर दैट जितने भी ऑपरेशन लगाने थे लगा लिए। क्या कहता है, अगर if we obtain all zeros in one or more rows, अगर मेरे को किसी एक रो में, ठीक है, कहीं भी कंप्लीट उसके एलिमेंट्स जीरो जीरो मिल गए of left side matrix of I N is equals to B A, then A inverse doesn't exist. That means जब अगर मैं कहीं पे भी ऑपरेशन लगाते लगाते मेरे को ज़ीरो आ जाए पूरी रो में या पूरे कॉलम में, दैट मीन्स मेरा उस Matrix का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे A inverse doesn't exist. Clear students? तो इस पे आप देख लीजिए कि इनवर्स कब एग्जिस्ट करता है कब नहीं। अब इनवर्स फाइंड कैसे करते हैं, मैं आपको इसका एक क्वेश्चन, एक एग्जांपल लेके बताती हूँ। देखिए सबसे फर्स्ट एग्जांपल है, मैं यहाँ पे टू क्रॉस टू Matrix लेके आई हूँ, आगे चल के हम थ्री क्रॉस थ्री का भी फाइंड करेंगे।
सबसे क्या क्या कह रहे हैं, find the inverse of the matrix. अगर आपको ऐसे लिख कर आता है क्वेश्चन तो आपकी विषय आपने Elementary transformation कौन सी लगानी है, आप चाहे रो भी लगा सकते हो या फिर कॉलम भी लगा सकते हो। मैं आपको दोनों तरीके से करके दिखाऊंगी और अगर आप किसी मर्जी वे से करिए आपका एंड में आंसर सेम आएगा। क्लियर स्टूडेंट्स? तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको रो ऑपरेशन लगा के दिखा रही हूँ। देखिए अब पिछली यहाँ पे हमने क्या चीज़ फाइंड की थी कि A B equals to I होता है, ठीक है। और एक ही ये भी मेरे को पता है कि अगर कोई भी Matrix है उसको मैं आइडेंटिटी के साथ मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे को सेम वही एलिमेंट, सेम वही Matrix मिलती है ना। तो मैं ए को आई ए लिख सकती हूँ। अब यहाँ पे जो गिवन Matrix है वो मेरे को टू क्रॉस टू की है, तो मैं यहाँ पे आई टू लिख लूँ, नहीं भी ओनली आई लिखना है तब भी कोई बात नहीं, ठीक है। ये चीज़ लिखनी है सबसे पहले, इसका वे देख लीजिए। ओके, सबसे पहले आप ये चीज़ लिखोगे कि we know that A is equals to I two A, ठीक है। ये चीज़ लिखी। अब इसकी वैल्यूज़ पुट कीजिएगा। सबसे पहले क्या करना होता है, वो गिवन थिंग्स, फिर वैल्यूज़ पुट। ए क्या है हमारे पास वन थ्री टू सेवन, उसके बाद आई टू कितनी है हमारी वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। फिर ए क्या है one three two seven. Clear है स्टूडेंट्स, इतना काम कर लिया। अब इसके बाद क्या है, तो अब हमें क्या इसका इन्वर्स फाइंड करना है। देखिए इन्वर्स फाइंड करने के लिए क्या होता है, आपको कुछ ऐसी टिप्स यूज़ करनी है जिसके साथ आपकी ये जो गिवन Matrix ए है ये आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाए, मतलब आइडेंटिटी में इंटू से ये जो इसकी जगह इस यहाँ पे ये आ जाए, ठीक है। अभी मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगी कि कैसे कैसे आपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है, वो चीज़ आपने क्वेश्चन में मेंशन नहीं करनी, ठीक है। ये मैं आपको फर्स्ट टाइम बता रही हूँ, मतलब आप एज आ रफ वर्क में नोट कर लेना। ओके गाइस, तो इसको करने के लिए देखिए क्या करना होता है हमें। सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, उसके लिए क्या करते हैं हम, जो ए वन वन एलिमेंट होता है इसको हम वन बनाना होता है, ठीक है। Make A one one is equals to one, मतलब यहाँ पे जो भी एलिमेंट होगा, अभी यहाँ पे तो क्वेश्चन ऐसा था कि पहले से वन था, पर अगर नहीं वन हुआ तो हमें कोई भी ऐसे ऑपरेशंस लगाने हैं। देखिए जो हमने पीछे किए थे ना उस पिछली क्लास में, ये तीन ऑपरेशंस, इंटरचेंज, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन, इनमें से कोई भी एक ऐसा ऑपरेशन लगाइए कि आपको यहाँ पे वन मिल जाए, ठीक है। तो सबसे पहले आपका काम क्या है, जो यहाँ पे फर्स्ट इसको वन बनाइएगा। सेकंड थिंग पे आपने सेकंड स्टेप क्या करना है, अब आप कर क्या रहे हो, Row Operation. तो Row Operation में क्या करना होता है, पहले कॉलम सेट करना होता है, ठीक है। कॉलम सेट करने का मीनिंग क्या है कि पहले आपने यहाँ पे वन बना लिया, उसके बाद आप डाउनवर्ड चलोगे, मतलब कॉलम वाइज चलोगे, यहाँ पे आओगे। सेकंड एलिमेंट, दैट मीन्स वो कौन सा एलिमेंट है, ए टू टू।
मतलब फिर आपने क्या करना है, कुछ भी ऐसा ऑपरेशन लगाइए कि यहाँ पे आपका क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए। और जब भी हम ज़ीरोज़ बनाते हैं तब ऐसे वे से बनानी है ज़ीरोज़ के हमारी जो पिछले वन बना हुआ है उसको यूज़ कर सके हम। क्लियर? और थर्ड स्टेप में फिर आपने क्या करना है, ये जो आपका एलिमेंट है ये, सॉरी ये वाला, पहले आपने क्या करना है ए, मतलब पहले आपने वन बनाना है, क्या आएगा वो, ये टू वन था, ए टू वन, अब ये टू टू को आपने वन बनाना है। उसके बाद फोर्थ स्टेप क्या होता है, आपने ए वन टू, ठीक है, ए वन टू को ज़ीरो बनाना है। क्लियर? सबसे पहले क्या करना है, ए वन वन को वन बनाइए, फिर उसके बाद ए टू वन को ज़ीरो बनाइए, फिर इधर वाले स्टेप्स मतलब के ए वन टू को ज़ीरो और ए टू वन को वन, ठीक है, ये पहले चलेंगे, मतलब हम देखिए ऐसे आएंगे फिर ऐसे चलेंगे, ठीक है, यहाँ पे पहुँचे और फिर यहाँ से ऊपर जाएंगे, ऐसे कंप्लीट करनी है ये सर्कल। क्लियर है स्टूडेंट्स? ऐसे ये सर्कल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो हम क्वेश्चन स्टार्ट करें। हमारा क्वेश्चन ये था, इसको देखिए मैं एक बार यहाँ पे लिख लेती हूँ क्या चीज़ थी ये हमारी, one three two seven is equals to one zero zero one, यहाँ पे ए, ठीक है। और जो भी आपने ऑपरेशन लगाना है वो अपने लेफ्ट साइड के साथ साथ राइट साइड भी लगाना है, मतलब इस Matrix में भी वो चेंजेस करनी है। क्लियर? सबसे पहले आपने जब भी ऑपरेशन लगाना है क्या लिखना होता है, अप्लाई। क्या अप्लाई करेंगे हम, देखिए अब यहाँ पे फर्स्ट रो, फर्स्ट रो मतलब यहाँ पे ए वन वन कॉलम, वो तो हमारा है वन, हमने, हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है, वो तो हमारा काम हो गया। अब सेकंड क्या चीज़ करनी है, हमने ए टू वन को ज़ीरो बनाना है, तो ए टू वन मतलब ये कौन सी रो है, are to, तो are to में ऑपरेशन लगाना है। पहले क्या लिखेंगे हम, are to, फिर से क्या are to लिखेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखिए are to में कुछ ऐसा करना है कि हमें यहाँ पे टू की जगह ज़ीरो आ जाए इसको यूज़ करके। अब टू को ज़ीरो कैसे बनेगा, अगर टू माइनस टू हो जाए, that means अगर मैं इस वन को टू के साथ पहले मल्टीप्लाई कर दूँ, बाद में सब्ट्रैक्ट कर दूँ आपस में, तो ज़ीरो आ जाएगा। That means मैंने रो टू ऐसी उठानी है, उसके बाद मैंने फर्स्ट रो को टू के साथ मल्टीप्लाई करना है, then subtract करना है। क्लियर है स्टूडेंट्स? क्या करना है, सबसे पहले जो भी आपको जिस रो पे ऑपरेशन लगाना है वो रो लिखिए, उसके बाद जो ऑपरेट करना है वो लिखिएगा। क्लियर है? तो भी यहाँ पे आप अप्लाई कीजिए। देखिए अब जो फर्स्ट रो है उस पर तो हमने कोई चेंजेस नहीं करनी, तो उसको ऐसे ही लिख लीजिए वन थ्री।
ठीक है, फिर सेकंड रो उठाइए। सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, टू। अब यहाँ पे रफ वर्क में आप कर सकते हो, जैसे यहाँ पे क्या लिखोगे आप, टू माइनस आगे टू, फिर आर वन, इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट वो क्या है, वन। तो ये क्या बन गया, two minus two is zero, तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया। अब नेक्स्ट देखिए ये क्या है, are to का एलिमेंट सेवन, सेवन माइनस आगे टू, फिर आर वन का कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट वो क्या है, three, that mean seven minus six कितना आएगा हमारे पास, वन। क्लियर है, ये काम अपने रफ वर्क में करना है। आगे चलिए, अब इस Matrix में भी आप यही यही ऑपरेशन अप्लाई करोगे, ठीक है। तो फर्स्ट रो तो ऐसे ही लिख लेंगे हम, सेकंड रो में हम अप्लाई करेंगे। सेकंड रो के लिए क्या चाहिए, ये देखिए हमें इसको ऐसी ए को तो ऐसे लिखेंगे, यहाँ पे मैं रफ वर्क अगर करूँ, सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट क्या है, ज़ीरो, आगे क्या है माइनस टू, आर वन क्या है वन, ठीक है। तो ज़ीरो माइनस टू क्या हो गया हमारे पास, माइनस टू, यहाँ पे लिख लेंगे। आगे क्या है हमारे पास, one minus two of zero, क्या आएगा ये सॉल्व करके वन, ठीक है। तो ऐसे हमारे पास ये ऑपरेशन लगाया और जिससे हमें ये चीज़ें मिल गई। क्लियर है। अब आगे देखिए, मैं यहाँ पे दोबारा नोट कर लेती हूँ, मेरे पास क्या आ गया, one three zero one, okay, is equals to one zero minus two one, ठीक है, ये चीज़ थी। अब देखिए, अब यहाँ पे वन आ गया, ज़ीरो आ गई, यहाँ पे वन भी ऑटोमेटिकली आ गया, तो कुछ हमें करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, वन आ गया। अब हमारा क्या काम रह गया, सिर्फ इसको ज़ीरो बनाना रह गया, इसको ज़ीरो बनाना है। ये कौन सी रो में पड़ा है, देखिए क्या लिखेंगे हम, अप्लाइंग आर वन, ठीक है, यहाँ पे भी फिर से आर वन। अब इसको जब ज़ीरो बनाएंगे तो हम इसको यूज़ करेंगे। अब थ्री में ऐसा क्या करें कि ज़ीरो आ जाए इसको यूज़ करके, अगर मैं थ्री माइनस थ्री कर लूँ, मतलब अगर मैं इस रो को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करूँ फिर सब्ट्रैक्ट करूँ तो ज़ीरो आ जाएगा ना। ये देखिए सेकंड रो पे तो कुछ नहीं, तो यहाँ पे ऐसे लिख लिया, ओके। अब क्या है हमारा first row one, row one का एलिमेंट क्या है, यहाँ पे मैं लिख के दिखा रही हूँ, वन माइनस थ्री, थ्री है, ठीक है। उसके बाद are to का एलिमेंट लिखना, are to का एलिमेंट कितना है, ज़ीरो, तो वन माइनस ज़ीरो कितना हुआ, वन, ठीक है। फिर से क्या है हमारे पास रो वन का एलिमेंट थ्री, आगे क्या है माइनस थ्री, are to का एलिमेंट क्या है थ्री, सॉरी are to का एलिमेंट ये रहा वन, तो थ्री माइनस थ्री क्या आ गया हमारे पास, ज़ीरो। क्लियर। अब इक्वल्स टू यहाँ पे are to पे कोई चेंज नहीं, उसको ऐसे ही नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। अब क्या अप्लाई करना है हमने, सबसे पहले आर वन लिखना है, वो क्या है one minus three, R two की वैल्यू कितनी है माइनस टू, ये कितना हो गया is equals to one plus six that is seven, seven लिख लिया हमने यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करना है हमें, ये एलिमेंट उठाइएगा आर वन का, क्या है ये zero minus three, R two की वैल्यू वन, क्या आएगा zero minus three is minus three, तो यहाँ पे माइनस थ्री आ गया।
equals to A. ये जो आपका है ये रफ वर्क है। ओके, तो हमारे पास क्या आ गया, one zero zero one equals to seven minus three minus two one. अब देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या कहा था कि हमने इस Matrix की जगह आइडेंटिटी लेके आनी है, वो ले आए हम, दैट मीन्स हमारा काम हो गया। अब इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, आई टू, इसको लेट इट बी बी, मैंने कुछ भी लेट कर लिया बी, ये क्या थी हमारी ए। अब देखिए हमारे पास क्या आ गया, B A is equals to I two. अगर मैं ए को इधर रखूं, क्लियर है, या फिर बी को रख लीजिए आप, अगर मैं पहले बी लिखूं तो ये क्या बन जाएगा, I two into A inverse, ठीक है, ये उधर जाके इनवर्स में आ जाएगी। तो बी की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, ए इनवर्स, मतलब कि मैंने फाइंड क्या करना था, इनवर्स फाइंड करना था ऑफ अ Matrix. Matrix कौन सी थी हमारे पास, ए, तो हमारी inverse of a matrix A is, वो क्या आ गया हमारे पास, बी Matrix. बी Matrix क्या है, ये वाली, उसको हम लिख देंगे seven minus three minus two one. या तो आप ऐसे लिखें इनवर्स ऑफ ए, अगर वर्डिंग में नहीं लिखना तो सिंबल में आप ऐसे लिखोगे कि A inverse equals to seven minus three minus two one. Clear है स्टूडेंट्स? तो ये था हमारा Row Operations, ठीक है। तो ये था हमारा Matrix ए का इनवर्स। अब ये तो हमने किया Elementary Row Operation के साथ, अब ऐसे ही हम कर, करेंगे कॉलम ऑपरेशन, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे कॉलम ऑपरेशन के साथ, और ऐसे ही मैं आपको थ्री क्रॉस थ्री Matrix में ऑपरेशंस कैसे लगते हैं वो भी बताऊंगी। क्लियर? तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। Okay guys, thank you, bye bye.